हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम एक नया chapter limits and derivative, limits and derivative शुरू करने जा रहे हैं। और बच्चों इसमें हमें, इस limit एंड डेरिवेटिव के चैप्टर में हमें इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे और इतनी जरूरत वाली चीजें मिलेंगी हमें जो हमारे लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है। कब? ट्वेल्थ क्लास में। जब आप ट्वेल्थ क्लास में इस चैप्टर का यूज करना सीखेंगे तो आपका चैप्टर नंबर फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन यानी कि पाँच चैप्टर आपके इसी चैप्टर के ऊपर बेस्ड हैं। तो इसलिए इस चैप्टर को बहुत आराम से, बहुत प्यार से और बहुत ही समझदारी से समझेंगे। जो भी यहाँ पे पढ़ाया जाएगा वो एक एक बात को अच्छे से समझ के चलना है आप सभी को, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आप लोगों को इसमें कुछ नई चीजें सिखाऊँगा, ठीक है। चलिए देखेंगे जरा तो क्या कहता है limit एंड डेरिवेटिव्स। तो सबसे पहले हम लोग लिमिट्स पढ़ेंगे। तो बच्चों लिमिट्स क्या कहता है हमसे? लिमिट्स कहता है कि अगर कोई, अगर कोई भी आपको फंक्शन दिया हुआ है और उस पर कुछ limit लगा दी जाती है कि इसमें यहां तक आप वैल्यू पुट कीजिए limit के हिसाब से, तो वो आपको एक फिक्स वैल्यू दे देगा। जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया आपके लिए limit x tend to, x tend to three, x tend to three, इसे हम बोलते हैं टेंड्स टू। ये जो एरो है ना इसका मतलब है टेंड्स टू, ठीक है, x tend to three. और फंक्शन मान लीजिए एक्स स्क्वायर प्लस वन है, फंक्शन क्या है एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो देखना है कि अगर हम वैल्यू को थ्री तक, यानी कि एक्स की वैल्यू को थ्री तक लेके जाते हैं, थ्री तक एक्सटेंड करते हैं, तो ये कितनी वैल्यू हमें दे सकता है। तो चलिए भाई एक्स की जगह पे थ्री पुट करेंगे, थ्री का स्क्वायर प्लस वन, तो थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस वन यानी कि आंसर हो गया टेन। आंसर क्या हो गया टेन। तो बच्चों ये है कि जब हम इसमें limit ये वाली पुट करेंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी टेन। इसी तरीके से अगर मान लीजिए मैं लेता हूं limit एक्स टेंड टू क्या भाई, मान लीजिए ले लिया मैंने फाइव और यहाँ पे ले लिया मैंने x square plus three x plus minus ten, ऐसे ले लिया। तो चलिए पुट करेंगे, जहां पे एक्स है वहां पे पांच पुट करेंगे, तीन पांच माइनस दस, तो पच्चीस प्लस पंद्रह माइनस दस, तो पच्चीस पंद्रह में से दस गए पांच और ये आंसर आ गया थर्टी। यानी कि अगर इस फंक्शन में x के, x की वैल्यू पांच तक एक्सटेंड करते हैं और वो पुट करते हैं तो आंसर हमारे पास कितना आएगा थर्टी। तो इसी को बच्चों हम कहते हैं limit, कि जब उस वैल्यू तक हम इसको एक्सटेंड कर दें तो हमें कोई ना कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू प्राप्त हो जाएगी उस फंक्शन की। किसकी? उस फंक्शन की। तो इसी को कहा जाता है बच्चों क्या, limit. अब इसी के अंदर बहुत सारे नए नए केसेस आते हैं आपके सामने, वो मैं आपको एक एक करके सिखाऊंगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं एक क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है, अब जैसे एक क्वेश्चन अगर मान लीजिए मैं, मैंने ये लिया, limit x tend to three और ये ले लिया मैंने x x प्लस वन, तो क्या करेंगे, बस डायरेक्ट पुट कर दो थ्री थ्री प्लस वन, तो थ्री इंटू फोर और ये आंसर आ गया ट्वेल्व। ठीक है, ये हो गया। लेकिन अगर मान लीजिए अब आपके सामने कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन आने लग गए। अब एक क्वेश्चन मैं ये ले रहा हूं, तो limit x tend to one x square plus one upon x plus hundred, ठीक है, x प्लस हंड्रेड, ठीक है जी। तो अब हम इस काम को कैसे करें, तो जरा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, इस काम को कैसे करें इसके बारे में ध्यान से सुनिएगा आप। चलिए तो देखें कैसे भाई। अगर मैं बच्चों यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूं वन, तो देखिए डायरेक्ट हो रहा है वन का square plus one, one plus hundred, answer आ गया वन प्लस वन और ये हंड्रेड, वन हंड्रेड वन और ये टू अपॉन में one hundred one. Answer easy, answer easy. लेकिन अब मैं आपके सामने, ठीक है, एक नए टाइप का क्वेश्चन पुट करूंगा, तो पहले आप इसको नोट कर लीजिए फटाफट एक मिनट में, ठीक है। चलिए, तो वीडियो पॉज करके ये नोट किया होगा आपने। हम्म, अब देखिए एक नया टाइप आपके सामने लेकर आ रहा हूं मैं, एक क्वेश्चन दे रहा हूं, limit x tend to two x cube minus four x square plus four x upon x square minus four, ये आपके पास क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन limit का है तो जरा चेक करेंगे भाई। चलिए limit पुट करते हैं, तो टू का क्यूब, टू का स्क्वायर और टू, टू का स्क्वायर और ये फोर, तो ये बन जाएगा eight minus four into four plus four two जा एट और ये फोर माइनस फोर, तो eight plus eight sixteen minus four, four जा सिक्सटीन, फोर माइनस फोर कट गया जीरो बटा जीरो। तो ये कौन सी फॉर्म आ गई भाई, जीरो बटा जीरो। तो बच्चों देखो, अगर जीरो अपॉन कोई भी डिजिट आ जाती है तो आंसर हो जाएगा जीरो, अगर डिजिट अपॉन में जीरो आ जाता है तो आंसर हो जाएगा इन्फिनिटी, लेकिन अगर कंडीशन आ जाती है जीरो अपॉन जीरो तो इसका मतलब उसको दोबारा सॉल्व करने की जरूरत है। अगर कंडीशन क्या आ जाती है जीरो अपॉन जीरो तो इसका मतलब यह है बच्चों कि उसे दोबारा सॉल्व करने की जरूरत है। अब हम इसको बच्चों किस प्रकार से दोबारा सॉल्व करें, तो बहुत इजी कंसेप्ट है, बस आपको पता क्या करना है, जो अपने बचपन से सिंप्लीफाई किया है ना क्वेश्चंस को, बस वही करना चुटकी बजा के। क्या कि हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, हम इसे क्या करेंगे, सिंप्लीफाई। वही छोटी छोटी बेसिक बातें जो आप लोग बचपन से सीखते आ रहे हैं, जैसे इस क्वेश्चन में अप्लाई करने वाला हूं मैं, ठीक है। सॉल्व अगेन, सॉल्व अगेन, देखो तो अब भी यही रहेगा, limit x tend to two, देखो x cube four x square four x, सब में से एक्स कॉमन आ रहा है, बचेगा x square minus four x plus four. क्या यह आपको a square minus four two का स्क्वायर लग रहा है? बिल्कुल a square minus b square जैसा, ठीक है। अब आता है limit x tend to two x, हाँ जी, क्या मैं इसको, क्या मैं इसको कुछ ऐसे लिख सकता हूं? देखो बच्चों कैसे, a square minus two a b plus four को बी का स्क्वायर, देखो लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर टू, ए की जगह पे एक्स, बी की जगह पे टू, तो बन गया फोर, और ये टू का स्क्वायर, ठीक है, अपॉन ये क्या बन जाएगा a square minus b square, यानी a minus b a plus b, ठीक है। Limit x tend to two x, क्या मैं इसे ए स्क्वायर ये minus two a b plus b square, तो क्या मैं इसे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूं? चलिए एक बार से एक बार कट गया, बचाइए x, x minus two, x plus two. अब आप कुछ भी कर दीजिए, आंसर आपके सामने है। चलिए पुट करते हैं, two, two minus two, two plus two, तो देखिए टू में से two one zero, two plus two four zero. अब इसको काट दो, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे भी, ठीक है, लेकिन टू इंटू में जीरो जीरो वन फोर। अब देखो क्या हमारे पास जीरो अपॉन में डिजिट बना? हाँ बन गया, तो इसका मतलब आंसर जीरो, आंसर क्या बन जाएगा जीरो। वही अगर ये चीज मान लो ऐसे आ जाती फोर अपॉन में जीरो, तो आंसर क्या होता इन्फिनिटी। तो ये ध्यान रखना, यानी कि जीरो अपॉन में डिजिट हो जाए तो आंसर जीरो, और अगर डिजिट अपॉन में जीरो हो जाए तो आंसर इन्फिनिटी। लेकिन अगर जीरो अपॉन में जीरो आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपको उसको री सॉल्व, यानी अगेन, ठीक है, इसको अगेन सॉल्व करना है आपको। कोई दिक्कत नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कंसेप्ट तो समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब एक नया क्वेश्चन, एग्जाम्पल सेकंड का फोर्थ क्वेश्चन आप खुद करेंगे, इसका फिफ्थ क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं आपको। Limit x tend to one, x minus two, x square minus x minus one upon में x cube minus three x square plus two x, ठीक है। तो ये है बच्चों। अब अगर हम इसको सॉल्व करने लग जाएं तो बच्चों एक सिंपल सा काम करना होगा हमें, और सिंपल सा काम क्या है, क्या कि पहले तो वैल्यू पुट करके देखो, जब आप वैल्यू पुट करके देखोगे तो जीरो बाय जीरो की फॉर्म बनेगी। किसकी फॉर्म बनेगी? जीरो बाय जीरो की, ठीक है। चलो चाहे तो अगर बोलोगे तो देखो मैं कंसेप्ट को करके दिखा भी दे, दिखा सकता हूं आपको, ठीक है। चलो कर देते हैं आपके लिए, ठीक है। यहाँ वैल्यू पुट, वैल्यू पुट करेंगे या डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दो ना सीधा। देखो वन माइनस टू, ठीक है, जैसे अगर करोगे वन माइनस टू, वन का स्क्वायर वन, वन का क्यूब वन, थ्री वन का स्क्वायर थ्री, और ये टू वन जा टू, तो ये बन जाएगा टू में से गया माइनस एक, ये गया जीरो, ये बनेगा एक और ये बनेगा जीरो, ठीक है, और जीरो अपॉन जीरो, ठीक है, हाँ माइनस एक जीरो माइनस एक, और ये क्या बन जाएगा, ये फिर से जीरो, ठीक है जी। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे नीचे जीरो लेके तो माइनस एक और क्या बन जाएगा, हम्म, ऐसे सॉल्व नहीं होगा, इसको सॉल्व ही करना पड़ेगा definitely. Limit x tend to one, ठीक है जी, क्या करेंगे भाई, x minus two, x common x minus one, यहां से भी x common x minus three x और ये प्लस में टू, ठीक है। अब यहां पर करेंगे, ठीक, ठीक है, अब करो जरा इसे, तो क्या बनेगा, limit x tend to one, x minus two, x, x minus one. अब इसका बना दो आप अंदर वाले का फैक्टर, तो क्या बन जाएगा factor, x square minus two x minus x plus two, ठीक है, ये इसका फैक्टर बनेगा।
Limit x tend to one, x minus two, x, x minus one, x, x common x minus two, minus one common x minus two, x minus two, x, x minus one, ये हो गया x, ये हो जाएगा x minus one, x minus two, ठीक है, ठीक है। अब इसका एलसीएम ले लो अंदर ही अंदर, अब इसका एलसीएम ले लो तो क्या आ जाएगा x, x minus one, x minus two, ठीक है। एलसीएम लोगे ये पूरा इस पूरे से कट जाएगा, x minus two, x minus two, x minus two का होल स्क्वायर, इससे करोगे ये पूरे पूरे कट जाएगा, आएगा वन, क्या आ जाएगा वन। अब पुट करो, अब पुट करो, अब पुट करोगे तो देखो क्या बन जाएगा, वन माइनस टू का whole square minus one, one, one minus one, one minus two, तो क्या बन जाएगा ये माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा, माइनस वन, ये one into zero into minus one, तो आंसर क्या आएगा भाई, आंसर आएगा वन माइनस वन और ये जीरो, तो आंसर जीरो बटा जीरो, आंसर क्या आ जाएगा जीरो बटा जीरो, ठीक है। अब ये जीरो बटा जीरो आ गया तो अब क्या करेंगे, solve again, solve again, again solve करेंगे, यहीं से ही सॉल्व कर दूँगा मैं, देखना कैसे करूँगा। Now limit x tend to one, हाँ जी, इसको ओपन करो, इसको क्या करो, ओपन करो। कैसे ओपन करोगे, ठीक है, इसको ओपन करो, यहां से ओपन करेंगे, x का स्क्वायर प्लस b का square minus two A B और क्या था साथ में माइनस का one upon x, x minus one, x minus two, ठीक है। Limit x tend to one, x square four, four x minus one, x, x minus one, x minus two, limit x minus one, ये बन जाएगा x square minus three x, sorry minus four x और ये माइनस का थ्री। अब ये बन जाएगा फैक्टर, क्या बन जाएगा ये फैक्टर, बनाओ जरा फैक्टर, एक्स स्क्वायर माइनस क्या बन जाएगा तीन एकम तीन, यानी कि three x minus x minus three, ठीक है, यानी का ये प्लस का थ्री बनेगा, सॉरी प्लस का थ्री बनेगा, चार में से एक गया प्लस का तीन, ठीक है, ये आएगा प्लस का तीन। अब ठीक है, एक्स, एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू, हाँ जी, तो limit x tend to one, x common x minus three minus one common x minus three, x, x minus one, x minus two, हाँ जी, X minus three, x minus one, x, x minus one, x minus two, x minus one से x minus वन कैंसिल, तो limit x tend to one, x minus three, x, x minus two. अब कुछ भी पुट कर दो, पुट करो क्या बन जाएगा, one minus three, one, one minus two आएगा माइनस टू आएगा, वन इंटू में माइनस वन, माइनस का टू माइनस का वन कट गया, आंसर टू। आंसर क्या आया, टू। तो इस तरीके से हमें बच्चों इसका आंसर निकालना था, ठीक है। चलो करो इसे नोट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए बच्चों अगला देखते हैं। तो अगला जो कंसेप्ट है बच्चों वो कंसेप्ट कुछ इस प्रकार का है। देखो तो बच्चों आपको करना क्या है, अब एक रूल फॉलो करना है आपको। अगर इस तरह का रूल दिया होगा limit x tend to a x की पावर n माइनस ए की power n upon x minus a, तो इसका आंसर ऑलवेज होता है n ए की पावर n माइनस वन। क्या होता है, n x की पावर n माइनस ए, n ए की पावर n माइनस वन, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है बच्चों। चलो तो अब इसी को अगर मैं उल्टा कर देता हूं, इसी को अगर मैं उल्टा कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा, बस कुछ नहीं होगा, ये ऐसा हो जाएगा, यानी ये भी जो इसका रिजल्ट है वो वन के नीचे आ जाएगा, बस इतना सा फर्क है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। अब जैसे मान लो मैंने एक क्वेश्चन लिया अपनी तरफ से, limit x tend to two x cube minus eight upon में x माइनस टू, इसका आंसर बताओ। तो बहुत सिंपल, आप इसको लिखेंगे limit x tend to two x की क्यूब, क्या मैं एट को टू का क्यूब लिख सकता हूं, x माइनस टू। आप देख लीजिए कंसेप्ट बिल्कुल ऊपर वाले जैसा बन गया। अब आप इस पे लगाएँगे ये वाले रूल अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहां पर n, n की जगह पे क्या है थ्री, a, a की जगह पे क्या है टू, ठीक है, और n माइनस वन मतलब थ्री माइनस वन, तो थ्री इंटू में टू और तीन में से एक गया दो, तीन, दो का स्क्वायर चार और चार तीन बारह, आंसर आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके के बहुत ही सिंपल कंसेप्ट्स हैं और आपको इन्हें फॉलो करना है, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन देखिए। अब जैसे थोड़ा सा अपग्रेड करता हूं इस क्वेश्चन को मैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल नंबर थ्री का फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें दिया हुआ है limit x tend to one, ठीक है, x की पावर पंद्रह माइनस एक बटे में x की पावर दस माइनस एक। अब देखो बच्चों, अगर मैं एक की पावर पंद्रह ले भी लूं कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, और एक की पावर दस ले लूं कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि वो रिजल्ट वापस एक ही हो जाएगा। लेकिन भाई इस रूल को क्या ये फॉलो कर रहा है? नहीं। क्या इस रूल को फॉलो कर रहा है? नहीं। तो एक काम करते हैं ना, इस रूल को फॉलो करवाते हैं। यानी अगर यहाँ पे x की पावर पंद्रह है और एक की पावर पंद्रह है, तो नीचे अगर x माइनस वन आ जाए मजा आ जाएगा। इसी तरह अगर यहाँ पर x माइनस टेन है, x की पावर टेन है और यहाँ पे माइनस वन की पावर टेन है, इसके ऊपर x माइनस वन आ जाए तो भी मजा आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे अपनी मर्जी से एक छोटा सा काम। मुझे इतना पता चल चुका है कि मुझे नीड है किसकी, x माइनस वन की, तो उससे ही मल्टीप्लाई कर दो और उसी से डिवाइड कर दो। अब होना क्या है, होना यह है कि जो डिवाइड वाला पार्ट है वो तो पंद्रह वाले के नीचे आ जाएगा भाई, और जो ऊपर मल्टीपल वाला पार्ट है वो इसके ऊपर आ जाएगा। इस तरीके से इसको खिसका दो, ठीक है। अब सब में limit अप्लाई कर दो, अब सब में limit अप्लाई कर दो, ठीक है। तो इसमें रूल लगाओ ये वाला n पंद्रह एक की पावर पंद्रह माइनस एक, इसमें रूल लगाओ ये वाला वन अपॉन में टेन, वन की पावर टेन माइनस वन, तो पंद्रह गुना एक की पावर कुछ भी हो एक ही होता है, टेन एक की पावर कुछ भी हो एक ही होता है, तो पंद्रह बटा दस, पांच से काटोगे तीन बटा दो आंसर।
ठीक है, तो इस तरीके से हम अपने कुछ कुछ नए नए कंसेप्ट तरीके लगा लगा के इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो कीजिए इसको, कीजिए सॉल्व फटाफट। अब जैसे इसी के अंदर एक क्वेश्चन और है, वो कराता हूं मैं। ठीक है, ये नोट कर लिया होगा आपने। ठीक है, अब देखो इसी कंसेप्ट पे एक क्वेश्चन और। हाँ जी, टेंथ क्वेश्चन देखो, 13.1 का टेंथ क्वेश्चन। यहां पर है limit z tends to one, z की power one by three minus one और z की power one by six minus one. ठीक है, हाँ जी। अब क्या है, इसमें भी कुछ ऐसे ही है, अगर मैं इसकी पावर वन बाय थ्री ले लूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन बाय सिक्स ले लूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, अच्छा अब क्या करना है, अब इसी तरीके से मैंने जैसा बताया यहाँ z की पावर वन बाय थ्री है, z की पावर वन बाय वन, की पावर वन बाय थ्री है, तो नीचे मुझे z माइनस वन चाहिए, इस तरह ऊपर भी मुझे z माइनस वन चाहिए। तो भाई मैं क्यों परेशान होऊंगा भाई, मुझे एक सिंपल काम करना आता है और उस काम का नाम है अपनी मर्जी से मल्टीप्लाई और अपनी ही मर्जी से डिवाइड। और इस चीज को एक बार इसके नीचे और इस वाले को एक बार इसके ऊपर। अब limit अलग अलग कर दो, तो इसमें करेंगे वन बाय थ्री इंटू में वन की power one by three minus one into one upon में वन बाय सिक्स और वन की power one by six minus one. अब जैसा कि आपको पता भाई वन बाय थ्री तो वन बाय थ्री ही रहेगा और वन की पावर कुछ भी हो वन ही रहेगा, इंटू वन अपॉन में वन बाय सिक्स तो वन बाय सिक्स ही रहेगा और वन वन ही रहेगा। तो इसको मल्टीपल कर दोगे वन बाय थ्री, इसको मल्टीपल कर दोगे वन बाय सिक्स। फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन है, पलट जाएगा।
और बच्चों जब ये वन बाय सिक्स पलटेगा तो सिक्स ऊपर आएगा, वन नीचे, इसको कैंसिल करेंगे, टू आंसर आ गया टू। आंसर क्या आ गया? टू। तो इस तरीके से बच्चों ये छोटे मोटे केसेस हैं, ये हमें अप्लाई करने पड़ते हैं, ठीक है। चलिए तो आप इसको फटाफट नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए नोट कर लिया। अब बच्चों इसी के अंदर एक स्पेशल टाइप और आती है, ठीक है। <laughs> सॉरी, इसी के अंदर एक स्पेशल टाइप और आती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है, तो वो कैसे करेंगे आइए देखते हैं, ठीक है। चलो जैसे आपके 13.1 का क्वेश्चन नंबर सिक्स, जैसे limit x tend to zero और x प्लस वन की पावर फाइव माइनस वन अपॉन में x, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। अब देखो पावर दी हुई है तो सॉल्व तो करना इसी तरीके से, लेकिन ये इस तरीके से सॉल्व हो नहीं पाएगा, क्योंकि अगर इसकी पावर पांच मान लो, इसकी पावर पांच मान लो, तो क्या नीचे x माइनस वन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। अब आप कहोगे हम अपनी मर्जी से मल्टीपल कर देंगे, अरे मल्टीपल कर दोगे तो ये x कहाँ जाएगा, ये कहीं हवा में तो नहीं उड़ सकता, इसको कहीं ना कहीं तो रहना ही पड़ेगा। तो आइए क्या करेंगे, हम एक छोटा सा काम करेंगे, हम यहाँ पे लेट करेंगे क्या, x प्लस वन को y के बराबर, और पुट करेंगे इसकी limit. भाई x कहां तक एक्सटेंड कर रहा था, जीरो तक, तो यानी x की जगह पे जीरो रख दो, x की जगह पे क्या रख दो, जीरो। अगर x की जगह पे जीरो रख दोगे तो जीरो प्लस वन क्या होगा, वन, तो इसका मतलब y की वैल्यू कितनी आ गई, वन, यानी y कहां तक एक्सटेंड करेगा, वन तक। चलो अब यहां काम करते हैं भाई हम, ठीक है। तो limit, अब x की जगह पे एक्सटेंड कराना y को, तो y कहां तक एक्सटेंड कर रहा है, वन तक। X प्लस वन की जगह पे क्या लिख देंगे, y की पावर फाइव माइनस वन। X की वैल्यू निकाल लो यहां से, x की वैल्यू क्या आएगी भाई, y माइनस वन, क्या आ जाएगी, y माइनस वन। और अगर इसकी पावर पांच ले भी लूं तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, बस क्या मेरे को बिल्कुल इसके जैसा रूल मिल गया, हाँ जी मिल गया। तो आंसर हो गया पांच पांच एक की पावर पांच माइनस एक, पांच एक की पावर चार, पांच गुने में एक बराबर पांच, आंसर ये है, ठीक है। तो ऐसा ही एक क्वेश्चन और है, एक और दिखाता हूं मैं आपको करके, मतलब आपको बस पावर देखना और गेम शुरू कर देनी भाई, ठीक है। चलो एक और देखो छोटा सा, ये देखो, यह है एग्जाम्पल थ्री का सेकंड पार्ट। क्या है, limit x tend to zero under root one plus x minus one upon में एक्स। फिर से वही चीज आ गई, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, लेट करेंगे। क्या लेट करेंगे, वन प्लस एक्स को वाई के बराबर। अब पुट करेंगे, x कहां तक एक्सटेंड था, जीरो तक, तो यानी यहां पे अगर जीरो रख देते हो तो जीरो प्लस वन वन हो जाएगा, तो यानी y कहां तक एक्सटेंड करेगा, वन तक। तो limit अब x की जगह पे y लगेगा, y extend to one, under root x plus one की जगह पे क्या आ गया, y माइनस वन, x की वैल्यू निकाल लो तो y माइनस वन, तो बस ठीक है। limit, हाँ जी बताओ, अंडर रूट को पावर वन बाय टू लिख सकते हैं और वन की पावर तो कुछ भी ले लो, कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं। हो गया आंसर, लगा दो rule, one by two one minus one by two minus one, तो भाई वन की पावर तो कुछ भी हो वन ही होता है, आंसर आ गया वन बाय टू। तो ऐसे कर रहा है बच्चों, बहुत ही सिंपल सिंपल कंसेप्ट है, बस आपको नोट करते रहना है और समझते रहना है और प्रैक्टिस करनी है घर पे। चलिए ये हो गया खत्म भाई, ठीक है, ठीक। तो इस कंसेप्ट के हमने क्वेश्चन खत्म कर लिए, अब एक नया कंसेप्ट, ठीक है। और अगर इस कंसेप्ट को कर लोगे तो फिर 13.1 के क्वेश्चन नंबर 22 तक के कंसेप्ट आपके सारे खत्म हो जाएंगे, ठीक है। वैल्यू पुट करने वाला भी बता दिया, जीरो बाय जीरो का केस भी बता दिया, ठीक है। और फिर मैंने आपको ये भी बता दिया कि भाई अगर इस तरीके के पावर वाले क्वेश्चंस आए तो कैसे करना है। और अब हम करेंगे कि अगर साइन कॉस के टर्म में आ जाए तो कैसे करते हैं, ठीक है। चलो हम्म, अब कुछ सिलेक्टेड रूल्स वो देखेंगे। पहले रूल देख लेंगे। Limit x tend to zero sine x upon में x ऑलवेज होता है वन, यानी अगर साइन के पास x है तो नीचे x होना चाहिए वन, साइन के पास टू एक्स है तो टू एक्स होना चाहिए वन, दस एक्स है तो दस एक्स होना चाहिए वन, इस तरीके से। फिर इसी तरीके से limit x tend to zero tan x upon में x, ये भी क्या होता है वन। फिर आता है Limit x tend to zero one minus cos x upon x बराबर जीरो, ठीक है। बस कॉस वाले केस में ही जीरो है, बाकी सबके केस में क्या है, वन। तो ये कंसेप्ट आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है बच्चों। अब जैसे छोटे मोटे क्वेश्चंस हैं, जैसे इसका तो आ गया भाई वन, अब पूछा जाएगा इसका कैसे आ गया। मान लो ये क्वेश्चन के रूप में आ गया कि भाई इसको limit x tend to zero tan x upon x बराबर वन, प्रूव, प्रूव दैट, इसे प्रूव करो। तो ठीक है जी, प्रूव कर देंगे। Now limit x tend to zero tan x, तो क्या मैं इसे sine x upon cos x लिख सकता हूं, अपॉन एक्स, कॉस एक्स को नीचे ले जाओ, limit x tend to zero sine x upon x cos x, ठीक है। अब इसे अलग कर दो, limit x tend to zero sine x upon x into limit x tend to zero one upon में कॉस एक्स, ठीक है। तो बस खत्म बच्चों। ये कंसेप्ट तो आपको पता ही क्या बनाता है, वन, तो ये बन जाएगा वन इंटू limit पुट कर दो, वन अपॉन में कॉस जीरो, तो भाई वन इंटू कॉस जीरो क्या होता है, one, one into one, answer आ गया वन। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या है, वन। नाउ अब आपसे ये पूछ सकता है क्वेश्चन में कि इसको जीरो के बराबर प्रूफ करो, limit x tend to zero one minus cos x upon x बराबर जीरो, ये करना है प्रूफ, प्रूफ दैट। तो ये भी बहुत सिंपल है भाई, इसमें भी कोई बहुत बड़े वो रूल्स नहीं है। तो बस एक रूल याद रखना है, हाफ एंगल फॉर्मूला याद करो। कॉस टू थीटा बराबर होता था क्या, one minus one minus two sine square theta, सही बात है। फिर आप टू साइन स्क्वायर थीटा को यहाँ पे ले आते थे तो ये बन जाता one minus cos two theta, plus की चीज वहाँ जाके माइनस। तो अब देखो ना, यहाँ पे टू थीटा था तो यहाँ पे थीटा आया, यानी यहाँ पे अगर एक थीटा होगा, यहाँ पे अगर एक थीटा होगा तो क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा थीटा बाय टू। तो यानी क्या, यहाँ वन माइनस कॉस एक्स है, तो क्या मैं इसकी जगह पे two sine square x by two upon x ले सकता हूं कि नहीं, बहुत आराम से। अब क्या करो, एक साइन अलग कर दो, एक स्क्वायर। अब ये टू अगर मैं पलट के नीचे ले आऊं तो कोई दिक्कत तो नहीं है भाई, एक साइन साथ में लिख लो, साइन के ऊपर स्क्वायर है ना, एक साइन साथ में लिख दो और ये टू पलट के इसके नीचे ले जाओ तो वापस पलट के ऊपर ही चला जाएगा। इनटू में limit अलग कर दो एक साइन को, क्योंकि साइन के ऊपर स्क्वायर था तो एक साइन हमने अलग कर लिया। तो भाई ये कंसेप्ट तो पूरा क्या बन जाएगा, वन। लेकिन जब इसमें limit हम पुट करेंगे तो sine zero point two, one into में साइन जीरो, और साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो आंसर क्या आया, जीरो। तो ये भी हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है, नोट करो इसे, ठीक है। चलो तो ये रूल हो गए। अब एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर ये हमारे सारे क्वेश्चंस खत्म, ठीक है। चलो देखो इधर जरा, हम्म, जैसे एग्जाम्पल नंबर चार का पहला question, limit x tend to zero sine four x sine two x. अब देखो बच्चों, अब यहाँ पर होगी समस्या, क्या समस्या होगी कि इसके नीचे फोर एक्स चाहिए, इसके ऊपर टू एक्स चाहिए, मतलब उसका ना उल्टा रूल भी सक्सेसफुल है। जैसे आपको मैंने लिख के दिया कि limit x tend to zero sine x upon में एक्स बराबर वन है, तो याद रखना sine limit zero x upon में साइन एक्स जो होगा वो भी वन के बराबर होगा, वो भी किसके बराबर होगा, वन के। तो बस simple limit x tend to zero sine four x upon में क्या करना भाई, टू साइन टू एक्स। तो एक काम करो, फोर एक्स से मल्टीप्लाई फोर एक्स से डिवाइड। क्यों? क्योंकि इसका फोर एक्स के नीचे आ जाएगा। अब कहोगे सर इसमें तो टू चाहिए, तो फोर क्यों लिया आपने? मैं देखो बैलेंस करके चलना है, तो मैं टू बना दूँगा इसको। कैसे बनाऊँगा देखो, limit x tend to zero, ठीक है, और इसको क्या करूँगा भाई, साइन फोर एक्स अपॉन में four x into four x two into two x और ये साइन टू एक्स। लिख सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल। अब कर दो अंदर limit, sine four x upon four x, two बाहर कर दो, और ये कर दो टू एक्स अपॉन में साइन टू एक्स, ठीक है, ये इस, इस तरीके से कर दो, यानी ये वाला टू बाहर कर दो, ठीक है। तो ये पूरा तो बन गया क्या वन, ये बन जाएगा टू, और ये पूरा क्या बन जाएगा वन, आंसर आ गया टू, सिंपल। तो इस तरीके से बच्चों हम लोग ये छोटे मोटे काम क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, अब जैसे क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, थर्टीन पॉइंट वन का, कि limit x tend to zero sine a x upon में बी एक्स। तो भाई हमें तो बी ए एक्स चाहिए ना, बी तो खामा खा में आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, ए से मल्टीप्लाई ए से डिवाइड, ताकि इस वाले ए को तो निकाल दो बाहर, और ये बी भी फालतू में आ रहा है, इसको भी निकाल दो बाहर। Limit x tend to zero sine a x upon में ए एक्स, आंसर आया a into b into one, answer a upon में बी, ठीक है। इस तरह फोर्टीन भी कर लोगे आप। फिफ्टीन देखो, फिफ्टीन कराता हूं, ठीक है। ये आ गया limit x tend to pi sine pi minus x upon pi pi minus x, ये आ गया। तो अब इसको कैसे करें भाई, इसको कैसे करें, ठीक है। अब देखो अगर आप यहाँ पे पाई पुट कर देंगे, अगर आप यहाँ पे क्या पुट कर देंगे पाई, तो आंसर पता है क्या बन जाएगा भाई, आंसर बन जाएगा pi minus zero pi, pi minus zero pi, इस तरीके से, यानी कि ये sorry pi minus pi zero, pi minus pi zero, zero by zero की फॉर्म बन जाएगी। किसकी फॉर्म बन जाएगी, जीरो बाई जीरो की फॉर्म। तो यहाँ पे पहले आपको लेट करना पड़ेगा कि पाई माइनस एक्स बराबर मान लो वाई, ठीक है। अब पुट करो, एक्स टेंड टू क्या पुट करोगे पाई, तो यहाँ पे पाई रखोगे, पाई से पाई कट जाएगा तो जीरो आएगा, यानी वाई एक्सटेंड कहाँ तक कर गया जीरो। अब limit एक्स की जगह पे वाई लाओ, y zero, sine pi minus x की जगह पे वाई, ये वाला पाई तो बाहर निकल जाएगा, और पाई माइनस एक्स की जगह पे वाई, देखो रूल बन गया। अब जब रूल बन गया तो आंसर आ गया वन, और आंसर आ गया वन बाय पाई। ऐसे करते हैं, ठीक है। इसी तरह सिक्सटींथ भी करना है आपको, सेवनटीन्थ करना है, एटीन्थ मैं कराता हूं, ठीक है। Limit x tend to zero a x plus x cos x upon b sine x, क्या है बी साइन एक्स, ठीक है। तो एक बार इसके नीचे, एक बार इसके नीचे, limit x tend to zero, ये क्या बन जाएगा a x b sine x plus x cos x b sine x, ठीक है। ये कर लेते हैं। अब क्या करो भाई, एक मिनट बच्चों, नहीं ऐसा करना ठीक नहीं है, एक काम करते हैं, b को कर लो बाहर, one by b limit x tend to zero, और ये सॉरी ये तो मल्टीपल में आ जाएगा, ये आ जाएगा a, ऐसा लिख रहा a, इसको इसके नीचे, इसके नीचे ले लो, नहीं नहीं हमने तो b को बाहर किया है ना, अच्छा, और ऊपर से x कॉमन ले लो, अंदर बचेगा a plus cos x upon में sin x। अब ठीक है, अब वन बाय बी, ठीक है, limit x tend to zero, और इसको ऐसे लिख लो a sin x into में a प्लस में cos x, इसे ऐसे अलग कर लो, ठीक है। अब लगा दो limit, हाँ भाई limit x tend to zero x upon में sin x into one by b limit x tend to zero a plus में cos x, ठीक है। तो ये बन जाएगा, देखो भाई ये तो पूरा बन जाएगा वन, ये पूरा तो क्या बन जाएगा वन बाय बी इंटू में one into one by b, भाई इसमें पुट कर दोगे तो क्या बन जाएगा a प्लस कॉस जीरो, हाँ भाई one by b plus one by b into a plus one, तो यानी कि बन गया one by b plus a plus one upon b, तो ये बन जाएगा क्या भाई, नीचे एलसीएम सेम आएगा b one plus a plus one, यानी ए प्लस टू अपॉन में बी, आंसर ये आएगा भाई, ठीक है। तो करो इसको, ओहो यह मल्टीपल लग गया तभी आंसर रॉन्ग।
अच्छा ये मल्टीपल है, सॉरी बच्चों, सॉरी सॉरी सॉरी, जब मल्टीपल है तो एक ही बार मल्टीप्लाई होगा ना, सबसे थोड़ी होगा। वन बाय बी ऐसे रहेगा ये, सॉरी मुझसे मिस्टेक हुई है। One by B into one into, हाँ भाई क्या बन जाएगा, ए प्लस में कॉस जीरो, तो ये बन जाएगा वन बाय बी इंटू में ए प्लस वन, आंसर आएगा A plus one upon B, ये आंसर है, ठीक है। इस तरीके से करना बच्चों, सॉरी। चलिए तो इसके बाद जितने भी क्वेश्चंस हैं ट्राई मारना बच्चों, ठीक है। अगली क्लास में इससे बेहतर और इससे बेहतरीन बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस, यानी क्वेश्चन नंबर 22 तक आपको ट्राई करना है, ठीक है। इसके नेक्स्ट क्लास में फिर मैं आपको, अ, इससे अगला पड़ाव बताऊंगा कि क्या होता है, कैसे होता है, और ये सारे क्वेश्चंस आपको कवर करवाऊंगा, ठीक है। चलिए टाटा बाय बाय।